कोलकाता रेप और मर्डर केस में कितने लोग शामिल हैं, ये सवाल हर किसी के मन में अभी तक बना हुआ है। 8-9 अगस्त की दरमियानी रात आरजीकर मेडिकल कॉलेज के सेमिनार हॉल में ट्रेनी डॉक्टर के साथ क्या-क्या हुआ था, इनके जवाब तलाशने के लिए सीबीआई ने आज केस से जुड़े 7 किरदारों का पॉलीग्राफ टेस्ट शुरू कर दिया है। पॉलीग्राफ टेस्ट एक्सपर्ट की टीम कोलकाता में मौजूद है और यह टेस्ट हो रहा है। आरोपियों से 3 तरह के सवाल रिलेवेंट, इरिलेवेंट और कंट्रोल क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, ताकि ये पता लगाया जा सके कि कौन पूछताछ में कितना सच और कितना झूठ बोल रहा है। जिन 7 किरदारों का पॉलीग्राफी टेस्ट हो रहा है उनमें पूर्व principal Sandip Ghosh, intern doctor Soumitra, Arka Suvadeep के अलावा एक सिविक वॉलंटियर भी शामिल है, जिसकी मौजूदगी के वक्त, वारदात के वक्त घटनास्थल पर पाई गई थी। इन सब की मौजूदगी। इसके अलावा मुख्य आरोपी संजय रॉय का भी पॉलीग्राफ टेस्ट चल रहा है। 4 ट्रेनी डॉक्टर के पॉलीग्राफ टेस्ट से सीबीआई ये पता लगाने की कोशिश कर रही है कि 8 अगस्त की रात 11 बजे से जब पीड़िता और ट्रेनी डॉक्टर्स ने साथ में डिनर किया था, उसके बाद क्या-क्या हुआ है, वहां क्या कोई और भी मौजूद था। डिनर के कुछ देर बाद ही पीड़िता आराम करने सेमिनार हॉल में गई थी, जहां दरिंदगी के बाद उसकी हत्या कर दी गई थी। और अब पॉलीग्राफ टेस्ट के जरिए सीबीआई कड़ियों को आपस में जोड़ने की कोशिश कर रही है। बंगाल बीजेपी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष दिलीप घोष ने आरजीकर मेडिकल कॉलेज में ट्रेनी डॉक्टर की रेप और बर्बर हत्या के मामले में गंभीर आरोप लगाए हैं। उनका कहना है कि कोलकाता के मेडिकल कॉलेज हो या बंगाल की यूनिवर्सिटी, हर जगह टीएमसी का रैकेट चल रहा है। लाखों रुपए की दवाइयों और सामान की हेराफेरी होती है। उन्होंने आरोप लगाया कि ममता सरकार ने कटमनी के लिए आपराधिक किस्म के लोगों को लूट और हत्या का खुला लाइसेंस दे दिया है। दिलीप घोष ने यह भी कहा कि बंग, जो बंगाल में पॉलिसी पैरालिसिस है, ममता सरकार को लकवा मार चुका है। उनकी बातें सुनिए आप एक बार।
बंगाल का जो एडमिनिस्ट्रेशन है, यहाँ की जो प्रशासन है, वो पूरा नाकाम हो चुकी है, पैरालिसिस हो चुकी है। अब ये तो मेडिकल कॉलेज का है, आप किसी यूनिवर्सिटी में जाइए, कॉलेज में जाइए, शिक्षा संस्थान में, <clears throat> किसी सरकारी दफ्तर में जाइए, विशेष करके लैंड संबंधित जो भूमि संबंधित जो हो रही, कोई भी जमीन कोई खरीदना आए तो उसको कटमानी देना पड़ेगा, दलाल के बीच मध्य से जाना पड़ेगा। जनता यहाँ की जो है नागरिक, उनकी जीवन जीना दूभर हो रही है। हर जगह उनको इस प्रकार परिस्थिति का और सामना करना पड़ रहा है। तो इसीलिए देखिए, एकदम अचानक घटना को लेकर जो इतना उबाल आया है, इसका कारण वही है, लोग सालों से पीड़ित है, कोई सुनवाई नहीं होती, कहीं न्याय नहीं मिलता लोगों का। कोर्ट तो को डरा कर रखता है, local lower court, district court तो कोई जजमेंट नहीं आता। जजों को एक जमानत देने के लिए भी सोचना पड़ता है।
एक जज जमानत देगा नहीं देगा, वो पार्टी ऑफिस से उसको संचालित किया जाता है। हिम्मत नहीं उनकी। एक डॉक्टर किसी का डेथ सर्टिफिकेट लिखेगा, किसी का पोस्टमार्टम रिपोर्ट लिखेगा, वो भी पार्टी के नेता बोलेंगे उसी प्रकार लिखेंगे, जब बोलेंगे तब, जैसा बोलेंगे वैसे। नहीं तो इतना लेट क्यों हुआ, पुलिस क्यों नहीं एफआईआर किया, प्रिंसिपल क्यों नहीं एफआईआर किया, सब एक नेक्सस से जुड़े हुए हैं। और जहां सरकार और पार्टी और ममता बनर्जी के जानकारी में सब हो रही है। टीएमसी का स्टिकर एक ही है, वो वो लाइसेंस है लूटपाट करने का। और ऐसे हजारों लाखों लोग हैं कि जो यहाँ से कमाए और खा रहे हैं, वही लोग पार्टी चला रहे हैं, वही लोग पार्टी को जिता रहे हैं।
बंगाल बीजेपी के सीनियर नेता अर्जुन सिंह ने कहा कि ममता राज में kolkata police विलन की तरह काम कर रही है, सरकार माफिया की तरह पेश आती है। उन्होंने कहा कि आरजीकर मेडिकल कॉलेज संगठित अपराधियों का अड्डा बन गया है। यहां वेस्टेज के नाम पर करोड़ों की दवाइयों को बांग्लादेश भेजा जाता है। उन्होंने ये भी आरोप लगाया कि ये सब टीएमसी के गुंडों की देखरेख में होता है।
kolkata police एक विलेन का रोल कर रहा है, लेकिन असल माफिया इसके पीछे है सरकार। ये सरकार अगर आप देखेंगे इतिहास, यदि आप सवाल भी पीछे का देखेंगे, कोरोना काल में राजीव सिन्हा एक चीफ सेक्रेटरी हुआ करते थे। साढ़े तेईस सौ करोड़ रुपया का परचेजिंग हुआ था और वो परचेजिंग मुश्किल से दो ढाई सौ करोड़ का परचेजिंग था। बाद बाकी सारा रुपया Abhishek Banerjee and his company, जिसमें ये डॉक्टर संदीप घोष से लेकर इन लोगों ने, अभिषेक के जो रिलेटिव्स हैं, जो उसके दो, उन्हीं कंपनियों को एक काम मिला था। और पूरा एक नेक्सस, जब से कोयला कैटल स्मगलिंग पर सीबीआई का शिकंजा कसा है, तब से इसी जितना हेल्थ का जो हॉस्पिटल है, सरकारी हॉस्पिटल, इसमें दवा नाम का दवा आता है, सब दवा बिक्री हो जाता है। बांग्लादेश में मैक्सिमम बांग्लादेश सप्लाई हो जाता है, ऑर्गन्स बिक्री होते हैं, आपको जो वेस्टेज के नाम पर सब ओरिजिनल चीज बिक्री हो जाता है। ये एक बड़ा नेक्सस है, इसमें करोड़ों करोड़ रुपया उठता है और आरजीकर इसका बोलते हैं कि किंग पिंग है। और ये माफिया तंत्र को कंट्रोल अभी के तारीख में संदीप घोष कर रहा था। इसके साथ और भी लोग हैं, लेकिन अभी का किंग पिंग ये है, इसमें रंजीत घोष का नाम आ रहा है, बहुत सारे लोगों का नाम आ रहा है।
रंजीत घोष कौन है?
रंजीत घोष और संदीप घोष ये सब ममता बनर्जी के बहुत चहेते हैं। यही संदीप घोष ममता बनर्जी को 2021 साल में बिना पैर टूटे हुए उनको प्लास्टर बांध बांध के बोलता था कि इनका पैर टूटा हुआ है।
बीजेपी नेता अर्जुन सिंह ने आरोप लगाया कि आरजीकर मेडिकल कॉलेज के सामने मुसलमानों की एक बस्ती है, जिसमें आपराधिक किस्म के लोगों का बोलाबाला है। उन्होंने यहां तक कहा कि इस बस्ती के लोग जिसे चाहते हैं उसे हॉस्पिटल के बेड से हटा देते हैं, जिसे चाहते हैं उसे भर्ती करा देते हैं। उन्होंने यहां तक कह दिया कि इस इलाके में टीएमसी उसी को टिकट देती है जिसे ये माफिया चाहते हैं।
अपराधी रहते हैं वो खुलेआम अस्पताल में घुस जाते हैं, कोई रोक टोक नहीं करता किसी को।
आप कहीं भी चले जाइए, कोई भी सरकारी हॉस्पिटल में तो अपराधियों का ही साम्राज्य है। वहां दवा लिखने से लेकर, दवा दिलाने से लेकर, भर्ती कराने से लेकर सब कुछ उनके हाथ में है। वहां की विधायक एक हुआ करती थी माला शाह, उनको वहां से हटा दिया गया, इसीलिए इसी सब गोश, इसी माफियाओं के चलते उनको टिकट नहीं दी ममता बनर्जी ने, क्योंकि वो कभी-कभी बीच-बीच में प्रतिवाद करती थी। वहां मुसलमान लोग जबरदस्ती किसी को भी बेड से हटा के किसी को भर्ती करा देता, तो उनको हटा दिया गया, उनको वहां टिकट नहीं दिया गया। यहां सब ऑर्गेनाइज क्राइम के तहत ममता बनर्जी और उसको लोग, चाहे उनका भतीजा कहिए, उनके परिवार के लोग कहिए, बॉबी हाकिम कहिए, दे आर ऑर्गेनाइज क्राइम को ये लोग बढ़ावा देते हैं। आप देखिए, बारीक विश्वास माने किंग पिंग है, राशन दुर्नीति से लेकर, स्मगलिंग से लेकर, कैटल स्मगलिंग से लेकर, गोल्ड स्मगलिंग से लेकर, ईडी उसको खोज रही है, चिट्ठी दे रही है, नहीं आ रहा। मलय घटक इज द क्रिमिनल, वो माने मंत्री है ही नहीं। मलय घटक को 9 बार ईडी ने बुलाया, अभी तक गया नहीं, पता नहीं ईडी कहां सोए हुए हैं। मलय घटक का काम है, आपकी फैक्ट्री है, आप दो भाई को लड़ाई करके एक भाई का जगह पुलिस भेज के दखल करवा देता है। यहां मारवाड़ी व्यापारी आज धीरे धीरे भाग रहे हैं। तो स्थिति इस जगह पर है। अभी कुछ दिन पहले आगरपाड़ा जूट मिल को उसने दखल करा दिया, राताराती पुलिस जाके एक आदमी को हटा के एक आदमी को बैठा दिया, कोई कोर्ट का ऑर्डर। इस तरह से एक नेक्सस चल रहा है। कारखाना बंद करो, जूट मिलों को बंद करा दो, उस जगह को दखल कर लो, दखल करके उसको बेच दो, किसी को भी पैसा ले लो। माने एक बड़ा नेक्सस काम कर रहा है बंगाल में पैसा उगाही का।